हलो फ्रेंस आप देख रहे हैं डेली न्सिया का नमबर वन सर्विज सेंटर सूरेज केंपूटर फ्रेंस आज हमारे पास HP 1005 प्रिंटर आया है इसमें क्या प्रावलम है इसका जो लॉजिक कार्ड होता है जिससे आप प्रिंट आउट करते हैं यह हमारा कार्ड डेड है अभी हमें इसको खोल रहे हैं और खोल के चेक करेंगे कि क्या इस हो आ रहा है आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें क्योंकि इस तरह के कंटेंट हम आपके लिए बनाते रहते हैं और अगर आप टूप में भी इस तरह का कोई प्रोब्लम आ रहा है तो आप हमें कमेंट करें हम आपको पुरा सपोर्ट करेंगे यह आप देख सकते हैं कि हमने HP 1005 प्रेंटर का फोरमेंटर लोजिक बोड बाहर निकाल लिया है और हम उसको डाइगनोज कर रहे हैं कि बोड के कौन से सेक्शन में प्रोब्लम है उसके बाद हम इसके फॉल्टी कॉंपोनेंट को चेक करेंगे और उनको वन बाई वन रिप्लेस करेंगे दिल्ली NCR में सुरज कंप्यूटर सी एक ऐसा सर्विस सेंटर है जहां पर प्रिंटर के लोजिक बॉर्ड रिपेर होते हैं अगर आपके पास कोई प्रिंटर है और वे ओन नहीं हो रहा है और इसके लोजिक बॉर्ड में प्रोब्लम है तो आप उसे हमें दिखा सकते हैं इस printer के logic board को repair करने का खर्चा 1200 से 1400 रुपे तक का आता है और यदि आपका board ठीक नहीं हो पराया है तो ऐसी condition में आपको नया logic board लगवाना पड़ेगा सुरज computer के पास में आपको नया logic board भी मिल जाएगा और जिसकी कीमत 3200 से 3500 रुपे तक होती है अगर आपके printer में भी कुछ प्रोब्लम आ रही है तो आप हमसे contact कर सकते हैं अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइब करें अब हमने जो कार्ड रिपेर किया था अब हमने printer में कार लगा के चेक कर रहे हैं पहले क्या था पहले जो डेट कंडिशन में था हमारा कार्ड अभी हमारा कार रेडि हो गया है आप देख सकते हमारी डिश्पिली पर रेडि लिका हुआ आ रहा है अगर आपके पास ऐसा कोई प्रिंटर है आपके कार्ड में लौजिक कार्ड में या सप्लाइब किसी महीं प्रोब्लम है तो आप सूरज कंप्यूटर पर कॉंट्रेक्स सबसे बेस्ट सर्विज देता है सूरन कंप्यूटर